कि यह सच Dal 거지 चलो देखते हैं कोश्चन एकना हम question ट्राइ करते हैं और यह question सिर्फ formate को समझने का है और question कैसे कैसे करनाEst वह भी देखेंगे मैंने side में चोटा question आ, विजवल कम होगा आपको हमेसा register का खरणNべau format करना है जैसे like- की यह register है ठीक है आपको एक page इधर पूरा का पूरा यूज करना है profit and loss और ये पूरा का पूरा page करना है आपको balance sheet के लिए हमेशा ये format follow करके चलना ताकि आपको पेज बार बार ना पलटना पड़े ठीक है और बनाने का तरीका दोनों एक साथ कभी भी ऐसा मत करना के पहले ट्रेडिंग बनाएंगे फिर पी एंडल बनाएंगे फिर balance sheet जैसे मैं कर रहा हूं बिल्कुल same as it is करना आपका अंसर तभी जल्दी से जल्दी match होगा ठीक है तो सबसे पहले एक एक हजार पान सो तो सबसे पहले capital है तो capital कहां जाएगा इस साइट कि एक लाक एक हजार पान सो capital हमेशा ना अंदर के साइड रखना इसका क्या logic है क्योंकि इसके अंदर profit या loss एड़ लेस हो गई होगा ठीक है तो आपने रखा एक लाक एक हजार पान सो दूसरा क्या आपका cash इन हैंड तो assets होता है तो आप लिख दो cash इन हैंड अभी without adjustment कर रहे हैं cash लिख देता हूँ जगह नहीं है तो स्रिफ cash 6470 ठीक है इसके बाद है cash at bank 17 190 तो bank लिख देता हूँ मैं यहाँ पे और simple सी बात है 17 190 अब आप notice करो मुझे यह नहीं मतलब कि कौन से account बन रहा है मैं data सीधा ही सीधा उठा हूँगा फिर आपका आगया opening stock 40,000 रुपए तो opening stock सबसे top पे लिखना है two short form में लिख देता हूँ थोड़ा stock इस पे कोई adjustment नहीं होता generally कभी कभी होगा हम आगे देखेंगे 40,000 यह question सिरिफ format कैसे fill करना यह सिखाएगा आपको furniture account assets है that is यहाँ जाएगा furniture 6,000 assets में 6,600 अब इसके बाद क्या है sundry debtor अब debtor के अंदर ना काफे सारे नाम लिखे में जैसे आपका यह नाम है अलग अलग तो यह तीनों ही debtor है ठेक है इसके बाद bills payable start हो गया तो sundry debtor की बात करें तो आपको जो दे रखा है ना यह यह total debtor के आगे क्या है 18,500 ठीक है यहाँ पर एक amount शायद missing है 100 रुपए नहीं है आप छोड़िए debtor का नाम एक debtor ना आपका missing है amount यहाँ पर तो कोई दिक्कत नहीं हो typing error का बट इतना पटा है 18,500 रुपए का नहीं दोनों तो नहीं हो सकता एक minute यह पता ही क्या है इसका amount यह है यह समझो थोड़ा dark color ले देते हैं यह debtor यह है थोड़ा उपर नीचे हो गया है यह debtor यह है और यह debtor यह है ठीक है तो आपका debtor है तो आपको ऐसा नहीं है कि अलग अलग लिखना आप इन सभी को जोड़ करके भी debtor लिख सकते हो आपको नाम दिखाने की जूरत नहीं है इन सभी को उधार माल बेचा गया था क्योंकि यह heading है और इसके नीचे यह नाम है तो यह तीन debtor थे कि अपठारा हजार पानसो चार हजार और चोंतिस तो पच्छिस हजार नौसो तो यह लिख लिए अब देखते है तो इस साइड के लिखें लिखり कि अब देखते हैं तो P&L के लिए हमेशा 10 लाइन, 8 से 10 लाइन छोड़ना आप ट्रेडिंग के लिए उससे जादा होता ही नहीं है, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ Advertisement, कितने रुपए हैं? 13,000, इसके बाद Advertisement के बाद 500, 500, इसके बाद आगे देखा जाए तो है Trade Expense, that is 100, अब Trade Expense ना कई बार सोचने को लगता है ट्रेडिंग का पारता है, लेकिन कई बार वो ट्रेडिंग में भी ले लेता हैं, कई बार P&L, हम हमेशा Trade Expense को P&L में लेगे, Trade Expense, कितने रुपए हैं? 100 रुपए, ठीक है? Trade Expense के बाद आप देखोगे, Trade Expense के बाद आपका आजाता है Salary and Wages Account, अब मुद्द की बात है, कई बार Salary और Wages होगा और कई बार Wages और Salary होगा, तो जो पहले वर्ड होता है, उससे Connect करते हैं, अगर Wages और Salary होता है, तो Wages Factory का पार्ट है, तो ट्रेडिंग में चला जाता ह Wages है, तो Salary को देखेंगे, पहले Priority, तो Office का है, तो यहाँ आजाएगा, Salary and Wages, Amount, क्या है, 2000, चलिए, अब इसके बाद Office Store Account, Store Assets होता है, Spare Parts वगरा होते हैं, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, Store, कितने रुपे हैं, मैं अंदर लिख लेता हूँ, यह किस पर Adjustment है, नीचे मैंने देखा हुआ है, तो अंदर लिख ले, Store क्या होता है, बेसिकली, जो Go Down में जैसे की होता है, कुछ समान वगरा रखा होता है, तो उसे Store के अंदर Count कर लेता है, आगे कहता है, Traveling Charge 50 रुपे है, इसके बाद क्या है, Rent भी खर्चा है, अब देखो, कई बार ना ऐसा नहीं बताता, क्योंकि Rent देखो, दे भी सकते हैं, ले भी सकते हैं, तो अगर Rent बोला जाना है, तो हमेशा मानना है आपको कि हमने दिया होगा, लिया नहीं होगा, यह पंदरा सो है Rent, और देट सो है, Stationary है यह पंदरा सो है, और इसके बाद है, Stationary, कितने का, एक सो पचास, आगे चलते हैं, क्या है, Stationary के बाद, Discount Allowed, कितने 170 रुपए, तो यहाँ पर आजागा Discount Allowed, 170 है ना, Discount Allowed के बाद देखा जाए, तो Discount Receive है, तो Buy Side में आएगा Discount Receive, थोड़ा उपर Gap छोड़ के लिखना नीचे, क्योंकि यहाँ पर GP आएगा, Buy Discount Receive, कितने रुपए, 320 है ना, 320 है आगे देखा जाए, Discount के बाद, Bad Dates, Bad Dates आपका होता है खर्चा, तो इधर आ जाएगा, नहीं, Determining Expense होता है, अभी Adjustment करेंगे तो पता चलेगा, कहां कहां जाएगा यह, ठीक है ना, अभी तो Simple सी बात है, 3000 यहीं पर रहेगा, और कहीं नहीं जाना, कोई Adjustment नहीं है अभी इस पर, और नहीं अ जोड़ लेते हैं, 16,000, 28,000, और 4,000, और एक और है, Sales Account, यह तो Sales है न, एक यह भी है, Delight Shave and Company, तो कई बार आपको जब नाम दिखेगा न, यहां पर, जैसे कि यहां नाम दिख रहा है, मानलो यह Trade Greater Word नहीं देता, हट आ देता, हाइड कर देता, आपको Tony Limited दे रहा है, तो किसी का नाम तो यह Justify नहीं करता, ने कि खर्चा है, इंकम है, तो आपको चेक करना है, भीया, Credit में अगर दे रखा हो, तो लाइबलिटी होगा, यानि Creditor होगा, और Debit में नाम आ रहा हो, तो वो क्या होगा हमेशा, Assets यानि Debtor होगा, समझ में आई बात आपको, तो यह नह 45,600, तो यहां Creditor में ने लिख दिया, 45,600, जानकारी के लिए मैं यहां पर लिख देता हूँ, क्या-क्या है, 16,000, प्लस, 16,000 के बाद प्लस कितने हो गए, 28,000 प्लस, 4000, और प्लस था हमारा, ठीक है, यह इसका टूटल लिख दिया, यह 45,600 है, क्लियर, अब आगे आज़ेते हैं, परचेस दे रखा है, 91,940, तो सबसे टॉप पे यहां लिखेंगे परचेस, और अंदर लिखना है, 91,940, 91,940, ठीक है, इसके बाद अगर देखा जाया आगे, परचेस के बाद, सेल्स नहीं लिया, बीच में रहे गया, सेल्स हमारा साइथ, यह रहा, सेल्स अकाउंट रहे गया, 38,900, साइथ, यह मुझे लग रहा है, अमाउंट कम तो नहीं है, पाई सेल्स, 49,600, 38,600, एक मिट इसका लिख लेते हैं, सेल्स के है हमारा, 38,900, मुझे लगता है, यह कम अमाउंट है, एरर हो सकता है, 16,800, 4000, अच्छा, 49,600, 49, अब और एक चीज़ और धियान रखना, आपको कैल्कुलेटर अलाउट है, अब पहले जैसे नहीं होता था, 12 तक, अब आपको एक्जाम में अलाउट, और सिंपल कैल्कुलेटर, दो तीन तरीके कहाते हैं, जो यह कैल्कुलेटर ह सब्सक्राइब, नॉर्मल मार्केट में लोकल लेते हो, तो 100 रुपय का मिल जाता है, 70 रुपय का भी मिल जाता है, और आप कमपनी का लेते हो, जैसे आप और पेट वगरा का लेते हो, जो कि चलेगा आपका, तीन साल चल जाएगा, तो आपको धाई-300 रुपय करना, क्योंकि आपको कैल्कुलेटर चलाना भी आना चाहिए, तो हैबिट डालना कि आप कैल्कुलेशन कैल्कुलेटर पर कर सकते हो, ठीक है न, मोबाइल का यूज मत करना, अब आगे आते हैं सर, सेल्स भी ले लिए पर्चेस रिटन अकाउंट, अब सेल्स रिटन है, तो ठीक है, थोड़ा दिखनी रहोगा, 38,900 लिख है, इसके बाद और देखते हैं क्या है, इसके बाद पर्चेस रिटन दे रहा है, आपको 32,000 रुपे, तो माइनस कर दो यहाँ पर्चेस रिटन, 3,200, प्लाइं डाल दिया, इसके बाद क्या दे रखा है, पोस्डिटिट चेक सर पोस्डिटिट चेक क्या होता है, यह समझ लेते हैं, ठीक है न, पोस्डिटिट चेक क्या होता है, ध्यान से देखो, जैसे माल लो, यह हमारे पास या, माल लेते हैं एक दुकानदार है, और उस दुकानदार का नाम मिस्टर राम है, ठीक है, और इसने समान बेच दिया, suppose Mohan को समान किसको बेच दिया Mohan को बेचा Mohan को कितने का समान बेचा suppose करो 5000 का समान बेचा अब Mohan से इसने पूछा कि भाईया जो मुझे payment कब तक दोगे क्योंकि जब कभी भी कोई समान उधार बेचेगा ना तो always क्या consider करेगा भाईया मेरे पैसे कब दोगे यह तो बताओ समान देने टाइम पर बोलेगा अब Mohan ने बोला कि भाईया मैं payment जो है आपको दे दूँगा कब दे दूँगा मैं इसने बोला मैं 20 तारिक को दे दूँगा अब राम ने कहा कि भाईया 20 तारिक को तो आप payment दोगे ठीक है और Mohan कहता है 20 तारिक को दे दूँगा उसके थोड़ी देर बाद Mohan ने कहा है 20 तारिक को तो मैं यहां पर हूँ ही नहीं मैं 25, 20 से 25 तो बहार हूँ तो मैं 25 को दूँगा राम ने कहा नहीं भाईया आपको लास तो कब तक देना पड़ेगा 20 तारिक तक तो पैसा देना ही पड़ेगा किसी भी हाल में किसने कहा मोहन ने कब तक payment देना पड़ेगा 20 तारिक तक और यह 20 से लेके 25 तक मान लेते हैं कहीं घूमने के लिए गया हुआ है तो अब मोहन ने बोला कि एक काम करता हूँ आपको 20 को ही पैसे मिलेंगे मैं एक चेक दे देता हूँ आपको आज और आज क्या तारिक है जिस दिन डील हो रहा है वो एक तारिक है मान लो आज ही मैं आपको चेक दे देता हूँ इसके उपर एक आठ लिख देता हूँ में और आपके पाँच हजार रुपए लिख दिये और इस पर एक आठ नहीं तारिक मैं 20 आठ डालूँ आ और ये दे कब मैं रहा हूँ एक आठ को तो आपके पास आज के दिन ही चेक आगया लेकिन ये चेक किसके पास पड़ा हुआ है मेरे पास तो ऐसा चेक जिसके उपर date कभी आगे की डली हुई है लेकिन है मेरे पास वो ऐसे चेक को बोलते है post dated check तो ये भी मेरा assets ही है आज नहीं तो कल मुझे मिलेगा पैसा तो इसलिए post dated check जो दे रखा है अब नीचे ना जब कभी ये सारी जितनी जानकारी है that is आपका इसे बोलते है trial balance ये क्या given है आपको trial balance given आपको final account हमेशा trial balance की मदद से बनाना पड़ेगा ये given है आपको trial balance ठीक है अब trial balance जब बंद हो जाता है जैसे देखो यहाँ पर total करके इन्होंने बंद कर दिया trial balance जब trial balance हमारा बंद हो जाता है तो ऐसे situation में उसके नीचे जितनी जानकारी होता है उसे क्या बोलते हैं adjustment कराओंगा उसके बाद हम questions पर आएंगे ठीक है अगला कहता है कि office store आप 500 का रहे गया है इसका मतलब है 500 तो assets था पहले कितने का था अब यह कहरा है 500 का रहे गया है तो इसका मतलब depreciation कितना लग गया है साथ सो का विशेशन के टतना लग गया हमारा और दो के दिए एक ऐसे दो एंट्री देखो यहां पर भी मैंने करा एक ट्रेडिट और एक डेबिट कर दिया और इसकी भी देखो एक यहां पर मैंने करा और एक दूसरे जगा भी ले गया मैं 500 नहीं 700 आएगा डेप्रिशेशन जो लगा है वह 700 ठीक है तो यह क्या हो गया हमारा अड्जस्मेंट अभी हमें ऐसे अड्जस्मेंट ना खूब सारे देखेंगे मैं एक बार कुश्चन को चेक कर लूँ मुझे कुश्चन में थोड़ा सा डाउट है कि गलत ना हुई है पांसो तेरह हजार तीन सो भी सोलह हजार अटथाइस हजार चारह जार ठीक है को अब आ जाते हैं कुश्चन का क्यों ज़रत नहीं है हम सीधा टोटलिंग पर फोकस कर लेते हैं अब टोटल करना भी आना चाहिए किसको पहले प्रायरेटी पर करोगे कुश्चन बीस नंबर का आएगा आपको देखो यह बीस नंबर का तो आपको जो एक्जामनर कॉलेज के अंदर तभी मा टोटल कर लेते हैं तो 38,900 माइनस में 2,000 that is 36,900 अब एक लाक इधर का टोटल है तो 136,900 और इधर का टोटल ज्यादा किस साइड का हो रहा है मेरे हिसाफ से ज्यादा 9,4,13 इधर का ही ज्यादा हो रहा है ना हा एक 36,900 और यहां पर आगया 9,1,940 माइनस में 32 यह आगया 88 7,4,0 अब 136,900 इधर भी लिखतेंगे जैसे आपको अकाउंटिंग का बैलेंस करते हैं और यहां पर आएगा ग्रॉस प्रॉफिट माइनस में 136,900 माइनस में 40,000 88,740 81,60 ठीक है बाइ जी पी चलिए अब इसका भी टोटल करेंगा ऐसे ही तैना अब इक आसी 600 अब यहां पर हो प्लस तीन सो बीस यह आगए 848 जिरो ठीक है कितने आगए 848 जिरो यहां पर क्या निकलेगा टू साइड में आप देखो मैंने टू नहीं लगाया तो कॉलिज के अंदर नहीं है कि टू लगाना है आपको टू और बाए आपकी मर्जी है लगाना चाहते हो लगाओ नहीं लग लगा वह ग्यारवी तक होता है आपका बारवी तक कभी है इधर टू इधर बाए तो कई जगह पर मैंने लगा दिया है तो आप लगा देना सिमेंट्रिक फॉलो कर लेना ठेक है माइनस में 500 माइनस में 100 माइनस दो हजार 60 बस 60 रुपे का प्रॉफिट आया अब यह 60 रुपे कहां चला जाएगा प्लस हो जाएगा ठीक है अब यह दोनों साइड आपका हमेशा एक्वल आना चाहिए मैं इसको नीचे कर देता हूँ यह दोनों साइड आपका क्या होना चाहिए एक्वल तो पहले हम इसको देख लेते हैं 60 रुपए प्लस एक लाख एक पंद्रा सो माइनस में पच्छिस सो या गया 99 जीरो सिक्स जीरो प्लस तेरह हजार प्लस उननचास छे सो या गया 161 161,660, 6470, 190, 6600, 25900, 500, 5000, 1,60, अब ये जो कोश्चन किया है हमने वो कौन सा किया है विदाउट अड़्जस्मेंट अब इसके अंदर अड़्जस्मेंट एड़न होंगे टोटल हमारे खाल 20-22 अड़्जस्मेंट होते हैं टोटल जो कि हम एक एक करके सीखेंगे इसके अंदर ठीक है तो इसके अंदर आपका सारा अड़्जस्मेंट होगा जो आप नई बुक लोगे चाहे टैनियर लोगे ऑल्रड़ी उसके अंदर मेरे नोट्स ना तो आपको पूरा प्रॉपर करवाओं आई कि इसके यह एंट्री होगे जैसे कि हमने ग्यारवी क्लास में अगर जिसने पढ़ा है तो कर रहा था कि दो पार्ट होते हैं क्लोजिंग स्ट्रेडिंग में पींडल में तो इसलिए उस टाम पे बोला जाता है भाई ग्यारवी क को संभाल के रखना ग्यारवी के बुक को रेजिटर क्योंकि यह चीज़ें आपको आगे काम आएगे अभी बारवी वाली बुक जो कंपनी वाली है बहुत काम आने वाली है सेकिंड समिस्टर में हां तो उसके अंदर पूरा एडवांस आएगा तो वह आगे काम आएगा त कोशन नोट करने की जुरत नहीं है